हेलो मेरा नाम योगी और हमारी मुलाकात बार-बार होगी तो आज की वीडियो में हम बात करने जा रहें IFL enterprises share के बार में काफी दिन से हमें जो कमेंट्स आ रहे हैं कि इस टॉक को कवर किजिए तो आज की वीडियो में हम IFL Enterprises Share को जो complete analysis करेंगे जो इसमें latest news से चल रहे हैं और आने वाले time में stock हमें क्या targets दीखा सकता है complete analysis करेंगे तो आज का वीडियो काफी important होने वाले तो वीडियो को पुरा ध्यान से देखना ध्यान से सुनना तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो कंपनी में जो latest news से चल रहे हैं उस पर भी हम बात करेंगे जो fundamental से कंपनी पर आप उस पर नजर डालोगे तो कंपनी की जो fundamental से काफी कमजोर होते हुए नजर आ लेकिन जो कुछ ऐसी good news भी है जिस पर हम point रखेगे तो वह आने वाले time में stock हमें अच्छा खासा अन भी करके दे सकते हैं आने वाले time में क्योंकि इसका जो current price पर आप नजर डालोगे तो करीब करीब 6 रुपिस के आसपस है और जो company का जो main काम का जो ट्रेडिंग का जो stationary का सामान रहे था प्रोडक्स उसके related जो loans भी देती company जो bonds को रखके house loans home loans यह से अलग-अले company का business पर आप नजर डाल लगे तो company का market capital काफी छोटा करीब करीब 139 करोड के आसपस है और जो current price जैसे अभी हमने बता है 6 रुपिस के आसपस लेकिन आप इसका 52 विक हाई आप देखोगे तो करीब 17 रुपे के आसपस है और company ने जो jump मा रहा था जो एक news आई थी जो इसको काफी बड़े order मिला था उससे company ने jump बारा था लेकिन फिर उसमें जो profit booking होना शुरू होगा जैसे कोई भी stock में जब इतना तेजी से उपर जाता है तो profit booking होता है तो उससे काफी negative impact पड़ा जिससे आज ये stock हमें फिर से 6 रुपे के आसपस आते हुए नज़र आई जो book value पर आप नज़र डालो एक जो company का मुझे सबसे अच्छा point लगा वो company almost debt free कमपनी पर कोई करजा नहीं है जो सबसे बढ़िया point है company का लेकिन company का जो negative point है आप वो देखोगे जो promoter है वो continuously अपना माल बेच रहे open market में आप देख सकते हो जो 2020 में करीब कर भी 2.71 की holding थी फिर उन्होंने 2022 में बढ़ा है औ इतनी हो कोई 1.21 परसें तो प्रमोटर अपना माल बेच रहे बढ़ा रहे तो कुछ तो इस stock में games हो रहे है जिस पर हम बात करें आगे और जो न्यूजेज है उस पर भी हम बात करें लेकिन एक negative पने जो promoter की holding आप देखोगे और उसमें भी जो promoter अपना माल बेच रहे और पब्लिक देखोगे तो continuously अपनी holding बढ़ाते हुए नजर आ रहे क्योंकि company में वो न्यूजेज है क्योंकि जो IFL enterprises एक micro company है जिसको बहुत बढ़ा order मिला था कि वो करीब करीब आप देख सकते हो काफी बढ़ा order था जिससे ये stock हमें boom होते हुए नजर आए जो intraday में जिस order स इसको काफी अच्छा उचाल मिला था लेकिन जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले बोला जो profit booking होती जिससे stock continuously काफी dip में आ गया जिससे एक negative point है लेकिन आप इसको देखोगे जो order मिला था काफी बढ़ा order था करीब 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 190 करोड के आसपास का जो order था जिसमें इनक डिलिवर देना था white printing paper white art paper और white paper 120 SM GSM और white paper A4 साच जो इनको ये order मिला था तो काफी बढ़ा order मिला था जिससे company में जो हमें बूम होते हुए नजर आया था आप देखी सकते हो वो order आपको 1.92 million का जो उनको order आया था लेकिन इसमें काफी लोगों ने अपना माल बेज दिया जो market जीस साबसे ये stock boom हुआ लेकिन आते आते फिर ये stock वापस निचे गिरा क्योंकि लोगों ने बहुत सारा अपना माल फिर से बेज दिया लेकिन जहां तक मेरा point of view है इस stock में आपको छोटी मोटिंग holding बना के रखनी चाहे क्योंकि definitely जीससे company को इतने बड़े order मिले और जैसे कि आने वाले future में इसको ऐसे और भी order मिल सकते क्योंकि company का जो काम का मल्टी business है क्योंकि company finance में भी काम करते stationery में भी काम करते जो bonds का काम रहता है उसमें भी company का काम कजरrak क्या तो आने मुले time में company हमें अच्छा कासा काम भी नजर आ सकता है क्योंकि कफी काफी बढ़िया तो अभी नजर नहीं आ रही क्योंकि जो इसका सबसे एक नागेट्व प्वह प्रोमोटर वह कंटिनुसली माल सेल करें लेकिन जो hum nih का सबसे अच्छा पॉइंट है वो कंपनी को जो ओर्डर्स मिल रहे बड़े-बड़े एक पैनिक कंपनी है एक माइक्रों कंपनी जिसका मार्केट कैपिटल काफ़ी छोटा है लेकिन कंपनी पे कोई करजा नहीं एक अच्छा पॉइंड है कंपनी पे एक रुपे का करज ने कंपनी एल्मोस डेफ फ्री है तो जो काफी बढ़िया निउज है आई एफल एंटरफ्राइज शेयर के लिए वो है कंपनी की जो मैनेजमेंट है जो बोल्स मेंबरों मिटिंग कर रहे जो नौवेंबर में होने वाली थी जिसमें वो डिसकस करने वाले जो शेयर हुल्डर्स उनको बोनस डिविडेन और बाइबेक तो ये काफी बढ़िया पॉइंट है अगर ये होते विए नजर आएगा तो कंपनी में जिसने भी इन्वेस्टमेंट किया उनकी लोटरी लग जो आएफल एंटरप्राइजिस की जो बात चलती है मार्केट में वो आने वाले टैम में सच भी होते हुए नजर आएगी जो इनका बाइबेक होने वाले जो शेयर में वो 17 रुपे के आसपास है जो की काफी बड़ा अमाउंट है 17 रुपे के आसपास जो करन शेयर कितने पर चलती है 6 रुपे के आसपास जो बाइबेक क्या होता है कोई भी गमपनी जो मैनेज्मेंट हो जो प्रमोटर से वो ओपर मार्केट से जो माल शेयर होल्डर से जैसे पब्लीक के पास से माल बाइ करते तो उसे बाइबेक बोलते और जैसे कि वो जैसे इस प्रॉक का जो बाइबेक का प्राइज रखा गया वो 17 रूपे के आसपास आप देखी सकते हो न्यूज जैसे में आपको थोड़ी दिर पहले बूला जो इनका पर एक्विटी शेर का जो प्राइज रखा गया वो 17 रूपे के आसपास है मतलब कंपनी में जिजनों ने अल्रेडी इंवेश् भी लग सकती है लेकिन अभी इस पर जो अप्रूवल आया नहीं लेकिन हमें फ्यूचर में आते हुए नजर आए क्योंकि काफी मार्केट में इसकी जो न्यूज चल दी है आप देख सकते हो रूपीस 17 पर शेर बाइबैक प्रोग्राम अप टू 10 परसेंट आप पेड़ कै एंटरप्राइजिस में जिन्होंनों इंवेश्मेंट किया उन्हें अच्छा कासा प्रॉफिट भी हो सकता है और आप देखी सकते हो जो आई एफल एंटरप्राइज है उन्होंने जो इशू किया है बोनस उस पर भी वो नजर अभी फिक्स होते हुए नजर आये मतलब सब लेकिन जो सबसे एक ही नेगेटिव पॉइंट है जिसका प्रमोटर रोल्डिंग काफी बढ़िया लेकिन बाकी तो फंडमेंटली काफी स्टॉंग हमें फ्यूचर में होते हुए नजर आ सकती कंपनी कंपनी पे आप नजर डालोगी जो करन इसका प्राइज 6 रुपे 10 पै फिर से बूम होते हुए भी नजर आ सकता है लेकिन हमें इस टॉक में ज्यादा इन्वेश्मेंट करना नेचेक एक एक मिनिममम अमांट ही इसमें पैनी स्टॉक है क्योंकि और रिक्स प्रूब भी हो सकता है पैनी स्टॉक जिस हिसाप से न्यूजज चलते लेकिन बहुत ब हमारे चैनल पर आप उस सबसे पहले देखने को मिलेगी आपने अल्रेडी स्टॉक में होल्डिंग बनाई रखी किस प्राइस पर बनाई रखी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो और आपको किसी और स्टॉक के बारे में जानना हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन अजय देनटेटी तूजा है सेटे हमी तूल कि लृटे लडाल है पही हम उेखा है पीपार कि रभागी भफाब भाही है जिलिल